Welcome to Sourav Samajik allrounder channel. Saurav Samajik allrounder channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज बात करते हैं साहेबगंज के बारे में। तो आपको मैं साहेबगंज का दृश्य दिखाऊंगा। इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके घंटी दबाने ना भूलें। अगर वीडियो पसंद होगा तो बोलने की ज़रूरत नहीं है, लाइक कीजिएगा, अन्यथा लाइक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको मैं फ्री में आपको पूरा साहेबगंज का शहर घुराऊंगा, वो भी स्टेशन का सारा दृश्य दिखाऊंगा, जहां पर हर स्टेप आप कहीं जाइएगा नहीं, फुल वीडियो देखने से आपको ये पता चल जाएगा कि कहां पर क्या है, पुरानी ट्रेन कहां पर है, पहले जो ज़माना में जो ट्रेन चलते थे पहले युग में यानी प्राचीन युग में, उसका सारा डिटेल मैं उसका भी कुछ तस्वीर दिखाऊंगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखें और पूरी तरह से फ्रेश। ये है स्टेशन मास्टर जो देख रहे हैं यहाँ पर पूरी तरह से अच्छी तरह से खड़ा है, आपको दिखाई देता होगा। ये जो सफ़ेद कलर का जो कपड़े पहने हैं ये स्टेशन मास्टर है। फिर दूसरा जो उसी का जो उप स्टेशन मास्टर जो है, ठीक है, वहाँ पर खड़े हैं, आकर देख रहे हैं, गाड़ी का इंतजार कर रहे हैं। पूरी तरह से स्टेशन पर एक भी यात्री नहीं है, इसलिए मैं हर जगह का फोटो एक एक करके स्टेप बाय स्टेप लिए, ताकि आप लोगों को पूरी तरह से साहेबगंज का पल पल का जो दृश्य देख रहे हैं, हर दृश्य आप आसानी से देख सकते हैं कि कहाँ पर क्या है। और दोबारा साहेबगंज दोबारा साहेबगंज देखने का इच्छा नहीं करेंगे। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, एक बार आप पूरी तरह से ध्यान से वीडियो देख लीजिएगा तो और दोबारा मैं बोल रहा हूं कि साहेबगंज देखने का मन नहीं करेगा। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, क्यों मन नहीं करेगा मैं इसका भी बारे में बात कर दूंगा, ठीक है। तो पूरी तरह से आप देख रहे हैं यहाँ पर पानी का पंप लगा हुआ है। ये जो देख रहे हैं प्लेटफॉर्म नंबर टू है। यहाँ पर बहुत सारी लाइन लाइन जो बिछाया गया है, पटरी की भरमार है। साहिबगंज एक झारखंड का जिला है जो आपको हर दृश्य सीढ़ी से लेकर जो ब्रिज कहा जाता है, ब्रिज, हर तस्वीर आपको दिखाया जा रहा है। और यहाँ पर एक भी यात्री नहीं है, क्यों नहीं है इसका भी बारे में बात किया जाएगा, ठीक है। लेकिन आप शुरू से अंत तक देख लीजिए, यात्री भी हैं एक दो गो, तो पूरी तरह से मासूम छाया हुआ है। लग रहा है कि कोई किसी का सगे संबंधी या रिलेशन में कोई डेथ कर गया है, इस तरह पूरी तरह से मासूम छाया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि स्टेशन में जो है पूरी तरह से, यानी आपको पता होगा कि जो वायरस चल रहा है इसी की वजह से पूरे भारत में लॉकडाउन चल रहा है। लॉकडाउन की वजह से ना ही कोई ट्रेन चल रहा है, ना ही यात्री इधर उधर जा रहे हैं, ना बस, पूरा मॉल हर चीज़ बंद है, स्कूल से लेके कॉलेज तक आपको पता होगा। तो मैं आकर पूरी तरह से हर स्टेशन का भ्रमण किया और पूरी तरह से जायजा लिया और मैं स्टेशन मास्टर से भी पूछताछ किया कि ऐसा दृश्य जो आपने कभी नहीं देखे हैं, इस तरह के तस्वीर आप इतना दिनों से जो स्टेशन पर रह रहे हैं तो ऐसा आज तक नहीं देखने को मिला होगा कि इस तरह के पूरी तरह से शाम सुन यानी कि पूरी तरह से स्टेशन का जो माहौल रहता है रंगारंग, उसका पूरा कार्यक्रम दिन प्रतिदिन कम होता जा रहा है। स्टेशन मास्टर को भी लगता होगा कि पहले जो यात्री आते थे, आने जा आते थे जाते थे, पूरी तरह से मन लगते थे। स्टेशन मास्टर को भी अच्छी तरह से मन लगते थे कि नहीं यहाँ पर स्टेशन है, यात्री आने जाने का है, लेकिन अब इस तरह के पूरी तरह से मासूम छाया हुआ। देखिए स्टेशन के बाहरी तस्वीर आपको दिखाऊं दिखा रहा हूं और इससे पहले आपको ये जो तस्वीर देख रहे हैं यहाँ पर कुछ देवी देवताओं का तस्वीर है, ठीक है। ये स्टेशन का जो तस्वीर देख रहे हैं बाहरी का, आपको पूरी तरह से स्पष्ट स्पष्ट दिखाई देता होगा। और मैं आपको दिखाऊंगा कि पहले जो ट्रेन चलती थी, इससे पहले कैसा ट्रेन चलता था, पहले युग में यानी प्राचीन काल में जो ट्रेन चलता था कैसा ट्रेन चलता था। तो चलिए मैं उसका भी तस्वीर आप लोगों को थोड़ा सा दिखा देता हूँ। तो ये रहा तस्वीर, आप इसकी पूरी तस्वीर देखना चाहते हैं तो हमें कमेंट कीजिएगा। आपको पहले जिस प्रकार ट्रेनें चलती थी उसका पूरा जायजा सही सटीक दिखाया जाएगा। तो ये एक मॉडल दिखाया जा रहा है। तो ये जो देख रहे हैं साहिबगंज का बाहरी जो दृश्य दिखाया जा रहा है, पूरी तरह से पार्क की तरह सजाया गया है। जितने भी यहाँ पर दुकान, छोटे-छोटे दुकानें जो थी, सारा दुकानें को हटा दिया गया है, क्योंकि इसका कहना है कि स्टेशन के अगल-बगल में ना ही कोई मोटरसाइकिल गाड़ी लगाया जाएगा, ना ही कोई दुकान छोटा खुला रहेगा, पूरी तरह से साफ सुथरा रहेगा। स्टेशन मतलब होता है कि स्टेशन का तो हिंदी होता है ध्रुव सकट विश्रामालय, लेकिन स्टेशन का मतलब है कि पूरी तरह से आप साफ सुथरा रखें ताकि यात्री कितना लोग कहाँ से कितने लोग आते हैं कहना असंभव। तो चैनल को सब तो देखिए, मैंने इसलिए कहा था कि आपको और दोबारा स्टेशन देखने का मन नहीं करेगा। क्या कारण है चलिए मैं बता देता हूँ, क्योंकि आपको मैं फ्री में स्टेशन का हर तस्वीर दिखा चुके हैं। जहाँ हो प्लेटफार्म हो, स्टेशन मास्टर हो, टिकट हो, बाहरी तस्वीर जो आगे का जो मॉडल है पुराने ज़माने का ट्रेन उसका भी तस्वीर दिखा दिए हैं। तो आपको दोबारा स्टेशन आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। हाँ, काम पड़े तो आ सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक।